अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube channel review with Marina Iqbal. अगर आपने अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो करें और बेल आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड हो तो आपको एक नोटिफिकेशन से पता चल जाए। आजकल पिंडी में क्रिकेट का बोलबाला है। पिंडी स्टेडियम में हो रहा है National T20 Cup, जिसमें तकरीबन सारे ही पाकिस्तानी प्लेयर्स ने शमूलियत की है। अभी तक हुए हैं आठ मैचेस, दस मैचेस बकाया हैं पिंडी में। इसके बाद ये टूर्नामेंट शिफ्ट होगा लाहौर, जहाँ पे होंगे चौदह मैचेस और एक फाइनल। थोड़ा सा National T20 Cup की हिस्ट्री पे नज़र डालते हैं। ये अठारहवां एडिशन है ओवरऑल और छठा एडिशन है जिसमें पिंडी इसका हिस्सा बना है। खैबर पख्तूनख्वा ने पिछले साल मोहम्मद रिजवान की कप्तानी में ये टाइटल अपने नाम किया था, तो वो इस साल के डिफेंडिंग चैम्पियंस हैं। और चैम्पियंस की बात करें या जीतने की बात करें तो अभी तक आठ मैचेस के बाद जो टीम्स की स्टेजेस हैं वो आपके सामने है। ये रहे पॉइंट्स टेबल। पॉइंट्स टेबल को लीड कर रहा है जी एफ एस सिंध चार पॉइंट्स के साथ। इनका नेट रेट अच्छा है इसीलिए टॉप पे हैं। उसके बाद है होम सिटी सेंट्रल पंजाब, फिर है खैबर पख्तूनख्वा, उसके बाद नॉर्दर्न, फिर है बलूचिस्तान और एंड पे है ए टी एफ सदर्न पंजाब, जो अभी तक नाकाम रहे हैं अपनी पहली जीत रजिस्टर करने के लिए। टॉप परफॉर्मेंस पे नज़र डालते हैं। लीडिंग विकेट टेकर में हैं शाहीन शाह अफरीदी आठ विकेटों के साथ। लीडिंग रन स्कोरर में है मोहम्मद रिजवान 135 रन के साथ। बेस्ट बॉलिंग फिगर्स हैं उस्मान कादिर के, जिन्होंने चार विकेटें हासिल की सिर्फ 25 रन दे के। खुर्रम मंजूर ने अभी तक सबसे हाईएस्ट स्कोर किया है, इंडिविजुअल स्कोर 84 यानी चौरासी रन। और रोहेल नज़ीर ने अभी तक पाँच लोगों को डिसमिस किया है। अब बात करते हैं पिचेस की कि यहाँ पे क्या कंडीशंस हैं, बैटिंग के लिए अच्छा है, बॉलर्स के लिए अच्छा है, फास्ट बॉलर्स नज़र आ रहे हैं हमें विकेट्स लेते या फिर स्पिन अपना रोल बखूबी अदा कर रहा है। तो थोड़ा सा कंपैरिजन ये रहा। फास्ट बॉलर्स ने अभी तक ली हैं सेवेंटी टू विकटें सात अशारिया पाँच पाँच की इकॉनमी के साथ। स्पिनर्स ने ली हैं तीस, छः अशारिया चार सात की इकॉनमी के साथ। अभी तक का टीम हाईएस्ट टोटल रहा है केपी का, जो कि नाइट मैच था, 184। पावर प्ले में अभी तक जो हाईएस्ट स्कोर रहा है वो भी केपी का है और वो था 59 यानी उनसठ एक खिलाड़ी के नुकसान पे। तो ये थोड़ा सा रिफ्लेक्ट कर रहा है कि यहाँ पे बैटिंग इतनी आसान नहीं है। मैंने काफ़ी करीब से ये मैचेस देखे हैं, तो जो मैंने इस चीज़ को समझा है, थोड़ी सी स्लोअर साइड पे ये विकेट्स हैं। स्पेशली जो पहला मैच होता है जो दिन के तीन बजे स्टार्ट होता है, उसमें जो पहली इनिंग्स होती है वहाँ पे बॉल ग्रिप करता है, इवन सेकंड इनिंग्स में भी। सो जो कह सकते हैं कि बैटिंग आसानी से की जाए वो यहाँ पे नज़र नहीं आई, specially on the up shots नहीं लग रही और फास्ट बॉलर्स भी हमें दिखे हैं स्लो बाउंसर्स कटर्स कराते हुए। थोड़ा सा बॉल ग्रिप हो रहा है इसलिए रन स्कोरिंग हमें ज़्यादा नज़र नहीं आ रही। जैसे जैसे शाम ढलती है ड्यू गिरना शुरू हो जाती है और उसके बाद बल्ले पे अच्छा बॉल आता है तो थोड़े से रन्स बनाने कदरे आसान हो जाते हैं। लेकिन अभी तक जो हाल रहा है इस एडिशन का पिछले एडिशन से, वो स्टैट्स मैं आपको वीडियो के एंड में बताऊंगी। वो कुछ इंटरेस्टिंग स्टैट्स हैं जो अभी तक हमने देखा है, नोट किया है, सो उस पर बाद में बात करेंगे। अब थोड़ा सा नज़र डालते हैं कि क्या बैटिंग मुश्किल यहाँ पे है या टीम्स कंपोजिशंस की वजह से इतना स्कोर नहीं हो पा रहा, बॉलर्स फॉर्म में हैं, फुल फ़ायदा उठा रहे हैं या नहीं, या बैटर्स अपने रोल के हिसाब से नहीं खेल पा रहे। थोड़ा सा स्क्वाड्स पर नज़र डालते हैं इस साल के। ये रहे स्क्वाड्स National T20 के। सेंट्रल पंजाब पे बहुत बातें हो रही थी, बहुत बड़ी साइड है, तकरीबन सारे ही पाकिस्तान प्लेयर्स हैं, कुछ प्लेयर्स को छोड़ के। उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा काफ़ी स्ट्रॉन्ग साइड है। नॉर्दर्न में टी ट्वेंटी स्पेशलिस्ट काफ़ी हैं जो पाकिस्तान को भी रिप्रेजेंट कर चुके हैं। और पाकिस्तान की बात करें तो वर्ल्ड कप में जो स्क्वाड पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करेगा उसका तकरीबन मिडल ऑर्डर सदर्न पंजाब के पास मौजूद है। अब इन स्क्वाड्स पर नज़र डाली जाए तो आप सब ये भी जानते हैं कि क्योंकि पाकिस्तान टीम ने सारी ही टीम के जो प्लेयर्स हैं उन्होंने इस टूर्नामेंट का हिस्सा बनने का फ़ैसला किया था, जिसकी वजह से काफ़ी प्लेयर्स टोटली इस टूर्नामेंट से आउट हो गए। कुछ प्लेयर्स अभी भी ऐसे बेंच पे बैठे हैं जिनमें बहुत पोटेंशियल है लेकिन उन्हें मौका नहीं मिल पा रहा। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए पीसीबी ने ये स्टेप लिया है कि वो इन दो दिनों में जो दो दिन ऑफ हैं उसमें लोन या ट्रांसफ़र ऑफ प्लेयर्स की अपॉर्चुनिटी देंगे। अब नज़र डालते हैं कि इस ट्रांसफ़र का फ़ायदा किस टीम ने उठाया और कौन से प्लेयर्स की अदला बदली हुई। ये रहे आपके ट्रांसफ़र। बलूचिस्तान ने जो प्लेयर्स पिक किए हैं वो हैं सेंट्रल पंजाब से अब्दुल्ला शफीक, मोहम्मद मोहसिन किसी स्क्वाड का हिस्सा नहीं थे लेकिन यासिर शाह इंजर्ड हो गए, उनको हेयर लाइन फ्रैक्चर हुआ है पिछले मैच में फील्डिंग करते हुए, तो उनकी जगह मोहम्मद मोहसिन को मौका मिला है इस बार। सोहेल अख्तर को नॉर्दर्न से पिक किया है और I think ये बहुत अच्छा पिक था, उनकी बैटिंग और स्ट्रॉन्ग हो गई। सदर्न पंजाब ने उसामा मीर को पिक किया जो कि एक और प्लेयर हैं जो किसी स्क्वाड का हिस्सा नहीं थे लेकिन बहुत अच्छे स्पिनर हैं, सिर्फ चार विकटें दूर हैं अपनी टी ट्वेंटी की पचास विकटें पूरी करने में, और मेरा ख्याल है कि फैसल अकरम के साथ ये एक अच्छा स्पिन डिपार्टमेंट इनको मिल जाएगा जो कि एक्सपीरियंस लैक कर रहे थे।
सेंट्रल पंजाब ने पिक किया है समीन गुल को। खैबर पख्तूनख्वा से समीन गुल एक बहुत प्रॉमिसिंग फास्ट बॉलर हैं, सत्ताईस विकटें ले चुके हैं अभी तक टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, तकरीबन उनतीस अशारिया दो तीन की एवरेज से। सो, उनका bowling department, fast bowler department भी जो है वो अब स्ट्रॉन्ग हो गया है, तो ये और फेवरेट्स हो गए हैं इस टूर्नामेंट के लिए। देखते हैं कि अब ये ट्रॉफ़ी जीत पाएंगे या नहीं। इस चीज़ पे फीडबैक अपना ज़रूर दीजिएगा कि जो ट्रांसफ़र की अपॉर्चुनिटी और जो सिस्टम पीसीबी लेके आया है इसके बारे में आपका क्या ख्याल है, ये होना चाहिए या फिर इसको ओवरकम इस तरीके से भी किया जा सकता है कि नंबर ऑफ़ टीम्स बढ़ा दी जाएं, क्योंकि पोटेंशियल तो बहुत है पाकिस्तान प्लेयर्स, क्योंकि सीरीज़ न्यूजीलैंड और इंग्लैंड की कैंसिल हुई थी तो सारे प्लेयर्स अवेलेबल थे, उन्होंने इस टूर्नामेंट में हिस्सा लिया, जो कि ऑब्वियसली एलीट डोमेस्टिक टूर्नामेंट है, जिसकी वजह से काफ़ी ऐसे प्लेयर्स हैं जो बिल्कुल भी इस टूर्नामेंट का हिस्सा नहीं बन सके और कुछ प्लेयर्स बेंच तक ही महदूद हैं अभी तक। तो आपको लगता है कि ये ट्रांसफ़र सिस्टम होना चाहिए या फिर आपके ख़याल में, जो कि मेरा भी एक ख़याल है कि ये, ये चीज़ करनी चाहिए कि पीसीबी नंबर ऑफ़ टीम्स बढ़ा दे ताकि ये जो प्रॉब्लम है आगे आने वाले टूर्नामेंट्स में रही ना और काफ़ी बैलेंस टीम्स बन सकती हैं इस हिसाब से भी, अगर नंबर ऑफ़ टीम्स बढ़ जाएं तो काफ़ी प्लेयर्स अकोमोडेट हो जाएंगे। तो इस बारे में ज़रूर फीडबैक दीजिएगा और ये भी ज़रूर बताइएगा कि किस प्लेयर को आप किस टीम कॉम्पोजिशन में देखना चाहते हैं, कौन से स्क्वाड में आप देखना चाहते हैं और कौन सा स्क्वाड आपका फेवरेट है। मैंने आपसे कहा था कि वीडियो के एंड में कुछ इंटरेस्टिंग स्टैट्स आपसे शेयर करूंगी। थोड़ा सा कंपेयर करते हैं अभी तक जो मैचेस हुए उनको पिछले एडिशन से। I know अभी काफ़ी मैचेस बचे हैं, लाहौर में भी होने हैं और पिंडी में भी दस मैचेस बकाया हैं, लेकिन अभी तक जितनी क्रिकेट देखने को मिली उस हिसाब से थोड़ा सा कंपेयर करते हैं। अभी तक कोई भी टीम दो सौ से ऊपर नहीं जा पाई। हाईएस्ट केपी का टोटल रहा था वन एटी फोर और पिछले एडिशन में पंद्रह बार टीम्स ने दो सौ का हदफ क्रॉस किया था। उसके बाद थोड़ी सी बात की जाए, अभी तक सिर्फ सेवेंटी फोर सिक्सेस यानी चौहत्तर छक्के लग चुके हैं। टी ट्वेंटी है, एक्साइटमेंट लेवल होता है, हम सारे ये उम्मीद करते हैं कि छक्के चौके हमें ज़्यादा देखने को मिलेंगे। ये थोड़ा सा रिफ्लेक्ट करता है कि बैटिंग इतनी आसान नहीं है इन विकेट्स पे, थोड़ा सा डिफरेंट कंडीशंस हैं यहाँ पे। तो आगे देख चल के देखते हैं कि कौन सी टीम जो है वो कामयाब होगी सबसे पहले दो सौ करने में, उसके बाद लाहौर में क्या एवरेज स्कोर रहता है। तो ये थोड़ा सा कंपैरिजन था। और एक और चीज़ ये कि अभी तक सिर्फ दस पचास बन चुकी हैं, तो अभी तक बॉलर्स का पलड़ा जो है वो काफ़ी भारी रहा है। अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, क्या चीज़ें आपको अच्छी लगीं, क्या नहीं लगीं। नेशनल टी ट्वेंटी को ज़रूर फॉलो करें, क्या चीज़ें बेहतर कर सकते हैं हम PakistanCricket के लिए। आपको और हमें मिल के बोर्ड को भी बैक करना है, अपने क्रिकेटर्स को बैक करना है, नेशनल टी ट्वेंटी को फॉलो करते रहें। और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि आपका नेशनल टी ट्वेंटी का फेवरेट प्लेयर और फेवरेट टीम कौन सी है जो आप चाहते हैं कि इस बार जीते।
उसके बाद जो भी फीडबैक आप देना चाहें वो वेलकम है। I will see you guys very soon. अपना ख्याल रखिएगा और स्टे सेफ, टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।